हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो माई यूट्यूब चैनल हेल्सिटी फ्रेंट्स आज मैं आपको शाटिका की दर्द की बारे में बताऊंगी जैसे शाटिका का दर्द आप सबको पता ही है कि कोई भी हमें प्रॉब्लम होती है हमारी डिर्की हड़ी में स्पाइन में और उसकी कि वहाँ पे एक अलग सी एक्सेसाइज आपको मिल जाएगी उस प्रॉब्लम के लिए इस पाइन से रिलेटिड बहुत सारी अलग अलग प्रॉब्लम होते हैं जिसके वज़े से शाटिका का दर्द बन जाता है शाटिका का दर्द आपको पता ही है यानि कि आपकी लैग में पेन आने लगता है या तो दोनों लैग में आने लगता है या किसी एक लैग में आता है तो उसको शाटिका का दर्द बोलते हैं बैड से उठने ही पाते तो एक exercise में उनको यह बताऊंगी जब आपको पेन हो बहुत ज़्यदा आप पेन में हो और कुछ नहीं कर पारे वह exercise भी जो मैंने बताई हैं वह भी आपसे नहीं हो पारी मैंने शाटिका के लिए भी बताई हैं मैंने एक्यूट स्लिप डिस्क होती ह इसके लिए exercise बता रखिए हैं तो चैनल पर जाके आप सारी जो भी शाटिका के दर्द से रिलेटिड वीडियोस हैं या आपकी जो मराई में निकला है उससे रिलेटिड जो भी exercise आप उनको देख सकते हैं लेकिन अगर आप से कुछ नहीं हो पा रहा है बाई चांस ऐसे हो कभी कभी बहुत जाता दर्द हो जाता है तो तब आप क्या करेंगे तब आप बहुत सारी exercise नहीं कर सकते क्योंकि आप से खड़ा नहीं हुआ जा रहा है आप बैड पे लेटे हैं और वैसे भी जब ज़्यादा पेन होता है तो कुछ भी करने का मूर नहीं होता है exercise छोड़ है बस उसी position में आप करते रहें चिर्फ एक moment है उससे ही आपको काफी relief मिल जाएगा और friends जो moment आपको बताने जा रही हूं उसको ऐसे नहीं करना कि आप skip करके देख ले कि चलो हो गया इसको ऐसे कर लेंगे तो देखिए आप कैसे लेटेंगे तो आपने क्या करना है आप मा आपकी जो spine है वो एक line में होनी चाहिए गर्दन से लेकर आपकी back तक आपके hip तक spine आपकी एक line में होनी चाहिए इस तरह के आपने विवस्ता करनी है arrangement इस तरह कर आपका होना चाहिए मताब पिलो भी अगर लिया है तो बहुत जादा पतला ना हो और बहुत जादा ना हो औ कोई ऐसा टावल या कुछ ऐसा चादर वगारा फोल्ड करके रख सकते हैं देखे जैसे मैंने रखा है अब आपने एक चीज़ और देखनी है अगर आपकी मालिया इस leg में pain है तो यह नीचे होनी चाहिए मेरी इस leg में pain है तो मैं इसको नीचे रख रही हूँ अगर आपकी तो आप दूसरी करवट हो जाएंगी इस leg के लिए मैं बताऊंगी तो अब आप क्या करेंगे आपको यहां से मालिया आपका एक हाथ पीछे कोई दिक्त नहीं है थोड़ा पीछे से भी ऐसे आप हो सकते हैं और आपको जो हाथ से लेकर यानि कि आपकी जो कमर है यह भी और आपका जो अपरवाला लें यह भी एक साथ मूव करवाना है धीरे धीरे खिसकाना देखिए कैसे और आपकी कमर जो है वो आगे पीछे नहीं होगी वो एक साथ एक लाइन में आगे पीछे जाएगी आपने एक चीज का ध्यान रखना है कि ऐसे बिलकुल नहीं करना है कुछ लोग ऐसे ले जाते हैं यानि कि ये चीज आप आगे ले गए एक दम ऐसे बिलकुल नहीं करना हैं इसमें साफधानी रखनी है देखें दुबारा से फिर देखिए ये मेरा हाथ ऐसे है थोड़ा सा पीछे है इस नीचे वाले हाथ से तो अब आप क्या करेंगे ऐसे आपकी सारी मुमेंट वो एक साथ होनी चाहिए यानि हाथ की मुमेंट भी और घुटने की भी ऐसे नहीं कि घुटना आपका ज़्यादा आगे जा रहा है हाथ कम जा रहा है ऐसे नहीं जितना आपका हाथ जा रहा उतना ही आपका घुटना भी जाना चाहिए और जब वापिस आते हैं तो एक साथ वापिस आना चाहिए यह आपने करना है अगर आपकी इस वाली लेग में दर्द है तो आपने इस वाली लेग को नीचे रखना है देखी कैसे मैं दूसरी साइट भी दिखा लेती हूँ तो इस तरीके से आप दोनों साइट भी कर सकते हैं और अगर आपकी एक लेग में दर्द है तो एक साइट भी कर सकते हैं और ऐसे मुमेंट करिए कि आपको जादा खिचाओ ना देना पड़े जादा दर्द ना महसूस हो अराम-राम से करिए तो आपको काफी relief मिलेगा दर्द में भी और लेटे लेटे आप कहीं बार कर सकते हैं जब भी आपका एक दो गंटे बाद फिर मन हो करनेगा तो आप करते रहे हो काफी आपको अराम मिल जाएगा इस एक moment से क्योंकि लेटे लेटे आप कुछ और तो करने ही सकते नहीं हूँ नक्स वीडियो में तब तक के लिए गुद बाई